नमस्कार मैं उप्रिया आज है 28 जनवरी खबरों की तरफ बढ़ने से पहले हम आपको बता दे कि आप रोजकार से जुड़े डेली के टॉप फाइव समाचार से अपडेटेड रहें के लिए हमारे नई यूट्यूब चानल जियूवी पीवीटी को सब्सक्राइब कर सकते है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो चले बढ़ते हैं विहार की 25 बड़ी खबरों की तरफ कर्मचारी राजवीमान निगम ESIC मेडिकल कॉलेज और अस्पताल पतना ने प्रफेसर असोसियेट प्रफेसर सुपर स्पेशिलिस्ट सीनर रेजिरेंट के कुल मिलाकर 134 पदों पर आवेदन की मांग की है इन पदों के लिए सक्षनिक योगिता की बात करें तो अभिहर्थियों के पास MBBS, PG, प्रसांगिक, अनुसाशन और अनुभव होना अनिवार है इच्छो कर योग्यमिद्वार 9 फरवरी 2021 तक आधिकारिक वेबसाइट www.esic.nic.in पर जाकर आवेदन भड़ सकते हैं इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिएगे वेबलिंग पर जाकर ले सकते हैं गया के तिबबती मठ में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास तिबबती मठ बोध गया पर रेटन के सबसे बड़े आकर्शनों में से एक है यह बोध गया में सबसे पुराना और सबसे बड़ा मठ है और इसमें बड़ी संख्या में प्रावचीन बॉध धर्मगरंथ और दस्तावेज मौजूद है मंदर को सजाने वाली मैत्रे बुध की एक मूर्ती है बोध गया में तिबबती मठ का एक अन्य आकर्शन दस मीटर उची धातु का ड्रम है जिसे सुनहरे और लाल रंग में रंगा गया है इस वस्तु को धर्मचक्र या कानून के पहिये के रूप में जाना जाता है 200 क्विंटल लोहे से बना धर्म चक्र परेटेकों में चर्चा का विशे रहा है कहा जाता है कि इस चक्र को घुमाने पर पापों से मुक्ती मिल जाती है मठ के भीतर एक विशाल पुस्तकाले है जिसमें बौध धर्म के विभिन पहलूँ पर कितावे हैं बिहार के मुझफरपुर में पटना समेत ये साथ जिलों की सेना बहाली का शेडियूल हुआ जारी बिहार के मुझाफरपुर के चक्कर मैदान में पहली बार दानापुर ARO के अधीन आने वाले साथ जिलों के लिए 11-28 फरवरी तक सेना बहाली की प्रक्रिया होने वाली है इसके लिए सेना मुख्याले ने कारिक्रम जारी कर दिया है इसमें सोलजर, जीडी, टेक्निकल, क्लर्क, एसकेटी, नर्सिंग, सहाइक और ट्रेट्समेंज, श्रेनी के लिए बहाली प्रक्रिया होगी इसमें पटना बकसर, भोचपुर, सिवान, सारन गोपालगर्ज और वैशाली जुले के 88,500 से अधिक युवक्ष चामिल होंगे शारिरिक दक्षता की जांच के बाद मेडिकल जांच होगी जिसके बाद अभ्यर्थियों को प्रवेश कराया जाएगा इसके बाद मेडिकल जांच भी की जाएगी सूपर 30 के संसापक आनंद कुमार आज किसी परिचे के महताज नहीं है वही उनके अच्छे कामों के लिए अब तक उनको कई बार सम्मानित भी किया जा चुका है जिसके बाद अब उन्हें यह पुरसकार 29 जनवरी को चन्ने में एक समारों में दिया जाएगा तमिलनाडू के राजपाल बनवारीलाल पुरोहित समारों में मुख्य अधित होने वाले हैं बिहार में शीतलहर का कहर जारी जिसके बाद अब जन्वरी के खत्म होते होते भी थंड ने लोगों की परिशानी बढ़ा दी है हाला कि कुछ दुनों में बिहार के कई जिलों में कोहरे से राहत तो मिल गई है मगर शीत लहर ने अभी भी लोगों की परिशानी बढ़ा दी है मौसम विभाग की माने तो फिलहाल लोगों को अभी ठंड से कोई राहत मिलने की उमीद नहीं जताई गई है आने वाले दो-तीन दिनों तक ठंड का ऐसा ही प्रभाव देखने को मिलने वाला है मौसम विभाग के मताविक मंगलवार को तापमान का पारा चड़ेगा लेकिन आने वाले कुछ दुनों तक ठंड से राहत मिलने के आसार नहीं दिख रहे हैं हाला कि ठंड के कारण लोग घरों में ही दुब के नज़र आ रहे हैं भाजपा ने पंचाय चुनाव की शुरू की तैयारी बिहार में पंचाय चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू हो चुकी है जिसके बाद अप्रेल मई में होने वाले इस चुनाव को लेकर भाजपा ने अब अपनी तैयारी शुरू कर दी है जिसके तहट बिहार में भाजपा एक बार फिर से चुनावी मूड में नज़रा रही है पंचाय चुनाव को लेकर पार्टी ने कमर कसली है प्रदेश स्तर के नेताओं को चुनाव में लगा दिया गया है और पंचाय चुनाव में उन्हें मैदान में उतारा जाएगा पार्टी को उमीद है कि इसे बिहार में पार्टी की जड़े और गहरी होंगी गांधी सेतु के समनांतर बनने वाले नैपुल के निरीक्षन करने पहुचे पत्नर्मान मंत्री पत्ना से वैशाले जुला को जोडने वाली गंगान अदी पर निर्मित विश्व प्रसिद सड़क पुल महात्मा गांधी सेतु के समनांतर बनने वाले नैपुल का निर्मान कारे के सिती का जायजा ले ने वो धिवार को पत्नर्मान मंत्री मंगल पांडे और प्रदेश के पुर्फ पत्नर्मान मंत्री सहपटना साहिब से विधायक नंद किशोर यादव निर्मान स्थल पर पहुचे इस दौरान पट्टा सिटी के गायखाट पहुचकर वहां बने पुल पर निर्मान कंपनी के क पारियाले का भी जायज़ा लिया गया निरेक्षिन करने के बाद पत्निर्मान मंत्री मंगल पाण्ये ने कहा कि गांधी सेतों के पश्रिम में बनने वाले फोर लेंज सेतों का दर्मान कारे अपने जोरों पर है। प्रणकारी के नुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 गंटे में कुल मिलाकर 86 मामलों की पुष्टी हुई है जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर 2,60,225 पर पहुच गई है। वहीने पेश होने बाले बजट को लेकर भी तैयार यांश शुरू हो गई है इसक्रम में पलिस महकमे के आधूनी की करन को लेकर भी बजट तैयार किया जा रहा है। पिछले वित्यवर्ष में बिहार पुलिस का बजट तकरीबन 9,000 करोर का रहा था वहीं इस बार भी आश्रंका जिदाई जा रही है कि उससे कई गुनाज ज्यादा रहेगा। पुलिस मुख्याले की तरफ से बनाय जा रहे वित्यवर्ष 2021-22 को लेकर स्वरूप तैयार कर लिया गया है। वही आप बिहार विधान मंडल की तरफ से स्विक्रिती मिलने के बाद ही यह तैय हो पाएगा कि बिहार पुलिस आधुनी की करन को लेकर कितना बजट मिला है। आपको बता दे परिक्षा में 221 पदों में से 35 पद, 36 आरक्षिण के अंतरगत, अनुसूचित, जाती महिला के लिए 14 और अनुसूचित, जन जाती के 2 पद, अत्यांत, पिश्रा वर्ग के 47 पद, जिसमें अत्यांत, पिश्रा वर्ग महिला के 16 और पिश्रा वर्ग के 26 आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे आलोक नाथ की आलोक नाथ 10 जुलाई 1956 में खगडिया में जन में थे आलोक नाथ ने अपने करियर की शुरुआत साल 1982 में फिल्म गांधी से की थी उन्होंने हिंदिस सिनमा में हर तरह की भूमी का अदा की है उन्हें सूरज बढ़ जातिया और राश्री प्रड़क्शन की फिल्मों में अच्छे पिता का किरदार निभाने से हिंदिस सिनमा में बेहद प्रसिधी मिली जुसका रंदर श्रकों ने भी उन्हें बाबुजी कहना शुरू कर दिया था सिक्षक अभ्यर्थियों का विरोध लगातार है जारी बिहार में सिक्षकों का विरोध खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है सरकार की बेरुखी और लेट लतीफी को देखते वे सिक्षक अभ्यर्थी अभे भी विरोध में जुटे वे हैं बीते दिन लगातार नौवे दिन सिक्षक अभ्यर्थियों का विरोध देखने को मिला जिसके तहट नियोजन की मांग को लेकर सिक्षक अभ्यर्थी लगातार गर्दनी बाग में बने हुए है ठंड में लगातार धर्णा प्रदर्शन कर रहे हैं सिक्षक अभ्यर्थियों ने साफ कहा है कि अभी तक सरकार के प्रतिनितियों और अधिकारी उनकी बात नहीं सुनने आए हैं। अगर हमारी मांग से कोई परिशानी है तो आप हमसे बात करें। इतना ही नहीं सभी सिक्षक अभ्यर्थियों ने मीडिया कर्मियों से अपनी बात सरकार तक पहुचाने की बात भी कई है सिक्षकों ने साफ कहा है कि सरकार तक हमारी बात पहुचाए जाए ताकि नियोजन प्रोकरिया शुरू हो सके और हम अपने काम पर जा सके बिहार में क्याबिनेट विस्तार करने के मूड में नहीं दिख रही भाजपा बिहार में अंडिये के भवमत वाली सरकार बनने और शपत लेने के दो महीने से अधिक कास समय हो चुका है बावजुद इसके मंत्री मंडल का विस्तार अभी तक नहीं हो पाया है एक दरफ जद्यों और बिहार के मुख्या नितेश कुमार ने सार्वजुनिक तोर पर दो बार भाजपा पर आरोप लगाया है कि भाजपा की वज़े से ही क्याबरेट विस्तार नहीं हो पा रहा है वहीं दूशरी दरफ भाजपा भी इस पर सुस्ताई हुई नजर आ रही है भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जैस्वाल ने मीडिया से बाचीत करते वें बताया है कि क्याबरेट विस्तार में कोई देरी नहीं हुई है समय आने पर मंत्री मंडल का विस्तार हो जाएगा अब मोबायल से ही कर सकेंगे सनहा और FIR दर्ज बिहार पुलिस ने आम लोगों की सुवधाओं को ध्यान में रखते वें एक नई पहल की शुरुवात की है अब FIR या सनहा दर्ज करवाने के लिए आपको थाने के चक्कर काटने की जरूरत नहीं पड़ेगी पुलिस आपके शिकायत को मोबायल से ही दर्ज कर लेगी इसकी पहल तिरहुत रेंज के आईजी ने की है तिरहुत रेंज में आने वाले लोगों के लिए वाट्साप नंबर 7070201-201 जारी किया गया है इसके लिए वाट्साप के जरूए आप्लिकेशन के साथ अपना नाम, पता, मुबायल नंबर और घटना क्रम का ब्योरा लिख कर भेजना होगा आवेदन की मॉनिटरिंग, आईजी और सम्मंधित जिले के SP कार्याले से होगी बिहार का नक्षा मुंबई दिली में भी कर सकते हैं, प्राप्त अब बिहार का नक्षा दिली मुंबई में भी हासिल कर सकते हैं राजसरकार की तरफ से किये गए बदलाव की बाद अब महानगरी दिली स्थित बिहार भवन और मुंबई के कोड़ा बांदरा में भी नक्षा निकलवा सकेंगे। बाद प्रेस आना पड़ता था। कर्मियों का आरोप है कि हमारी में ये जान जो खिम डालते वे अपना काम कर रहे हैं बदले में इन्हें सुविधाओं के बदले आर्थिक तंगी ही जेलनी पड़ रही है। पटना नगर निगम ने कमाई का निकाला अनोखा रास्ता पटना शहर में हर दिन निकलने वाले कच्रों को देखे तो इसकी संख्या हजारो टन में मापी जाएगी। पटना नगर निगम ने इन कच्रों का इस्तमाल करने की बात कही है। पटना निगम ने करती आ रही है। कि कुल चालिस नेताओं को प्रभारी की जिम्मदारी दी गई है जिनके नाम की सूची भी साजा कर दी गई है। किसानों के हुरदंग से अब किसान नेताओं ने जाड़ा पढ़ रहा। गंतनत दिवस के मौके पर किसानों की तरफ से उठाए गए उपद्रफ पर अब किसान नेताओं ने अपना पल राजहारना शिरू कर दिया है। जिसके तहए दो संगठन ने अपने आपको इस मामले से अलग कर लिया है। सिंग ने भी खुद को आंदोलन से अलग करने का एलान कर दिया है। एंजियोग्राफी और एंजियोप्लास्टी की गई थी हाला कि तब जॉक्टर रे उनकी तब यह ठीक होने की बात गई थी। पटना में बढ़ सकते हैं 12 वाक्सिनेशन सेंटर। वाक्सिनेशन सेंटर की सूची भेज दी गई है। अगर इन वाक्सिनेशन सेंटर की अनुमती मिल जाती है तो 30 जनवरी से पटना में 12 वाक्सिनेशन सेंटर को बढ़ा दिया जाएगा। वाटसाप पर अब बदले का चाटिंग का अंदाज इंस्टेंट मेस्टिजिंग अप वाटसाप के यूजर आज पूरी दुनिया में भड़े पड़े हैं। अब वाटसाप अपने यूजर को बहतर सुविधा मोहया करवाने के लिए नए नए फीचर को भी जोड़ता आया है। बार में दिखाई देगा। इतना ही नहीं। इसके बाद सिधार समीच सभी दोस्तों ने शेहनास का केक भी कटवाया जिसके बाद यह वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से ट्रेंड कर रहा है। भारत के इतिहास में आज की तारीक कई कारणों से दर्जप पश्विम बंगाल में कॉलकताव मेडिकल कॉलेज की अठालोसो पैतिस में शिर्वात आजी के दिन हुई थी। न्याधिश हीरालाल कानिया ने 1950 में आजी के दिन उचितम न्यायाले के मुख्य न्याधिश का पत संभाला था। 1913 में आजी के दिन हुआ था। 2017 में भारती अमूल की प्रसिद लेखी का भारती मुखरजी ने आजी के दिन दुनिया को अलविदा कहा था। 28 जन्वरी को डेटा संग्रक्षन दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। 18.37 रुपए प्रती लीटर थी, मैंदी जल 76.1 रुपए प्रती लीटर था। कल हमारे दौरा पूछे के सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था। उसके लिए आपका बहुत बहुत हैनिवाद आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है। इसके लावा हमारी टींग को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं मगर समय क्या भाव के कारण हम उनका नाम धहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशुश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल के और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है।